Hello everyone and welcome back to our YouTube channel Savvy Forensics. So friends, आज हम जिस टॉपिक के बारे में बात करने वाले हैं बेसिकली थोड़ा सा डिफरेंट टॉपिक है। एक्चुअली ऐसे गूगल पर सर्च करते करते मुझे एक बहुत ही इंटरेस्टिंग सा टॉपिक मिला। तो ये टॉपिक जो है बेसिकली आपका हैंड राइटिंग से रिलेटेड है। यहाँ पर हम बात करेंगे जो आपके पामर मेथड होता है, ज़ेनर ब्लॉसर मेथड होता है एंड डी नीलियन मेथड होता है। बेसिकली ये टॉपिक मुझे मिला था ज़ेनर ब्लॉसर मेथड का। ये एक क्वेश्चन के फॉर्मेट में था, तो इसी के बारे में मैंने जब सर्च किया तो इससे लिंक ये जो आपका पामर मेथड और डी नीलियन मेथड है ये दोनों मिले थे। ठीक है, सो मुझे लगा ये आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो सकता है। बेसिकली जो क्वेश्चन था वो नेट के एग्जाम का नहीं था, बट ये क्वेश्चन दूसरे एग्जाम का था, तो मे बी ये आपके एग्जाम में भी बन सकता है क्वेश्चन। तो इसी वजह से ये वाला टॉपिक मैंने लिया है। सो I hope ये आपके लिए बेनिफिशियल हो जाएगा। अगर किसी टॉपिक के बारे में आपको पहले से पता होता है एंड then आपके एग्जाम में क्वेश्चन आता है तो आपके लिए बेनिफिशियल हो जाता है। ठीक है, सो ये बेसिकली यहाँ पर जो आपकी हैंड राइटिंग होती है उससे लिंक्ड टॉपिक है। बेसिकली हैंड राइटिंग आप जब करते हैं, कुछ हाथ से लिखते हैं, तो उसके आपके, आपके हाथ के मूवमेंट किस तरह से किसी लेटर को बना रहे हैं, किस तरह से आप उनको लिख रहे हैं, तो वो सारी चीज़ों पर बेस्ड ये सारे के सारे आपके मेथड्स हैं। ठीक है, तो इन्हीं के बारे में आज हम बात करेंगे एंड इस वीडियो को सभी के साथ में शेयर कर दीजिएगा ताकि सभी तक ये वीडियो पहुंच जाए एंड सभी के सभी स्टूडेंट्स जितने भी नेट की प्रिपरेशन कर रहे हैं उनको इसके बारे में पता चल जाए। ठीक है, तो अभी स्टार्ट कर लेते हैं। एंड सबसे पहले यहाँ पर हम बात करेंगे जो आपका पामर मेथड होता है इसके बारे में। तो ये जो आपका पामर मेथड है ये डेवलप और प्रमोट किया गया था ऑस्टिन पामर, ये एक साइंटिस्ट थे, इनके द्वारा 1880 में। ठीक है, तो यहाँ पर बेसिकली ये साइंटिस्ट का नाम इंपॉर्टेंट हो सकता है। यहाँ से आप डायरेक्टली लिंक कर सकते हैं पामर से कि ये पामर मेथड ऑस्टिन पामर ने दिया था और ये आपका जो ईयर है ये इंपॉर्टेंट हो सकता है। ये जो आपका पामर मेथड होता है ये इन्वॉल्व करता है मसल मोशन, जो आपकी मसल्स का मोशन होता है वो इसमें इन्वॉल्व होता है। इसमें जो मोर प्रॉक्सिमल मसल्स होती हैं, प्रॉक्सिमल मसल्स का मतलब होता है जो जब आप लिख रहे होते हैं तो लिखते टाइम पर आपके फिंगर्स के पास की जो आपकी मसल्स होती हैं, जहाँ से आपके पेन के पास में जो सबसे पास की मसल्स होती हैं उनका यहाँ पर मूवमेंट देखा जाता है। बेसिकली जो आर्म्स की आपकी, अ, प्रॉक्सिमल मसल्स होती हैं उनके बारे में यहाँ पर बात हो रही है। तो जिस तरह की राइटिंग में जब आपकी प्रॉक्सिमल मसल्स जो होती हैं आपकी आर्म की, आर्म मतलब आपके हैंड की बात हो रही है, हैंड में जो आपका फोर आर्म होता है उसमें जो प्रॉक्सिमल मसल्स होती हैं उनका मूवमेंट किस तरह से हो रहा होता है, वो आपका पामर मेथड में इंक्लूड करा जाता है। यहाँ पर जो फिंगर्स की मूवमेंट होता है वो पूरी तरह से प्रोहिबिटेड होता है। मतलब कि जो यहाँ पर फिंगर्स का मूवमेंट होता है वो आपके पामर मेथड में नहीं होता है। यहाँ पर आपका पामर मेथड में आपके फिंगर्स बिल्कुल फिक्स रहती हैं। जनरली जैसे आप कुछ लिखते हैं तो लिखते टाइम पर आपके फिंगर्स का भी इक्वल मूवमेंट होता है जितना आपके आर्म की मसल्स का होता है। बट पामर मेथड में जो आपकी फिंगर्स होती हैं वो अपने अपनी पोजीशन पर स्टॉप रहती हैं, उसमें कोई मूवमेंट नहीं होता है। यहाँ पर सारा का सारा मूवमेंट आपके सिर्फ और सिर्फ जो आर्म की मसल्स होती हैं, प्रॉक्सिमल मसल्स होती हैं, उनका होता है। ठीक है, तो यहाँ पर आप इसको इस चीज़ से समझ सकते हैं, जैसे कि ये आप इसको अपना हाथ समझ लीजिए, यहाँ पर ये आपकी फिंगर्स हैं, तो यहाँ पर ये जो आपका हैंड होता है जहाँ पर आपकी ह्यूमरस बोन होती है, और ये वाला जो आपका पोर्शन होता है जो आपका फोर आर्म कहलाता है, जहाँ पर रेडियस एंड अल्ना होती है। ठीक है, तो यहाँ पर ये वाली जो मसल्स हुई ये आपकी डिस्टल पोर्शन हुआ, आपकी मसल्स का डिस्टल पोर्शन हुआ, और यहाँ वाले पार्ट की जो मसल्स हुई ये आपकी प्रॉक्सिमल पोर्शन हुई मसल्स की। तो ये जो आपका आर्म है इसमें ये वाली जो मसल्स होती हैं, जो आपकी प्रॉक्सिमल मसल्स होती हैं, इनमें मूवमेंट होता है, और जो फिंगर्स होती हैं इनमें किसी भी तरह का कोई भी मूवमेंट नहीं होता है। ठीक है, इसमें कोई भी मोशन नहीं होता है, कोई भी मूवमेंट नहीं होता है, ये अपनी पोजीशन पर ही रहती हैं, बस पेन को पकड़े रहती हैं, पेन पेंसिल जो भी आप पकड़े हैं वो अब उसको पकड़े रहेंगे, अपनी पोजीशन पर रहेंगे, बाकी का सारा काम जो आपका आर्म होता है उसका होता है। ठीक है, सो इस तरह से आपका पामर मेथड में होता है। इस तरह से आप जब लिखते हैं तो वो आपका पामर मेथड में इंक्लूड करा जाता है। ठीक है, सो ये हो गया। I hope आपको यहाँ तक समझ में आ गया होगा। अभी हम बात कर लेते हैं जेनर ब्लॉसर मेथड की। ठीक है, तो जेनर ब्लॉसर मेथड जो है ये एक साइंटिस्ट थे जिनका नाम जेनर था, उन्होंने ही इस मेथड को बताया था, और ये मेथड जो है 1895 में इंट्रोड्यूस हुआ था। इसमें जो आपके लेटर्स होते हैं वो आपकी स्ट्रेट लाइंस होती हैं और सर्कल्स होते हैं। जैसे कि कुछ आप लिख रहे हैं तो उसमें बिल्कुल स्ट्रेट सी लाइंस होंगी, जैसे कि आपको ए बनाना है तो ये स्ट्रेट लाइन होगी, बी बनाना है तो बिल्कुल स्ट्रेट लाइन होगी और ये बिल्कुल सर्कल के फॉर्मेट में होगा। ठीक है, सी बनाना है तो ये भी आपका एक तरह से सर्कल जैसा ही होगा, डी बनाना है तो ये भी आपका एक तरह से सर्कल के फॉर्मेट में ही होगा और स्ट्रेट लाइंस होंगी। तो जब कोई भी चीज़ आप लिखते हैं, कोई भी लेटर आप लिखते हैं, तो उसमें जो आपकी लाइंस बनती हैं और जो सर्कल्स बनते हैं तो वो straight lines and perfect circles बनाए जाते हैं जेनर ब्लॉसर मेथड में। एंड ये जो आपका जेनर ब्लॉसर होता है is written straight up and down in manuscript printing and slanted in cursive. जब आप कोई चीज़ को लिख रहे होते हैं तो उस टाइम पर जो मैन्यूस्क्रिप्ट प्रिंटिंग होती है, वहाँ पर मैन्यूस्क्रिप्ट प्रिंटिंग का क्या मतलब होता है, जब आप मैनुअल किसी चीज़ को प्रिंट कर रहे होते हैं तो वहाँ पर मैनुअल स्क्रिप्ट का मतलब जब आप मैनुअल प्रिंट कर रहे हैं, बेसिकली अपने हाथ से कुछ लिख रहे हैं, तो वहाँ पर जो लेटर्स होते हैं वो स्ट्रेट अप होते हैं एंड डाउन होते हैं, ठीक है। और जब कर्सिव राइटिंग की बात आती है तो यही जेनर ब्लॉसर में स्लैंटिंग आ जाती है, स्लैंट मोशन हो जाता है, जो आपके लेटर्स होते हैं वो हल्का सा टिल्टेड हो जाते हैं एक साइड में, चाहे वो लेफ्ट हो चाहे वो राइट हो, ठीक है। देन ये जो इसमें जेनर ब्लॉसर मेथड में जो लेटर्स होते हैं उसमें आप इसको ऐसे समझ सकते हैं, इसमें दो कम्प्लीटली डिफरेंट स्टाइल्स के बीच का आपका मेथड होता है वो जेनर ब्लॉसर मेथड होता है। यहाँ पर जब आप प्रिंटिंग को देखें और जब आप कर्सिव राइटिंग को देखें तो दोनों ही चीज़ें बिल्कुल अलग-अलग होती हैं और इनका जब आप कॉम्बिनेशन बना देते हैं तो वो बन जाता है आपका जेनर ब्लॉसर मेथड, ठीक है। तो बेसिकली जो आपका जेनर ब्लॉसर मेथड होता है वहाँ पर कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स आपको प्रिंटिंग जैसी देखने को मिलेंगी और कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स आपको कर्सिव राइटिंग जैसी देखने को मिलेंगी, ठीक है। तो ये होता है आपका Zaner Blosser method. I hope आपको समझ में आ गया होगा। बेसिकली यहाँ पर मैंने आपको कुछ इमेज नहीं लगा पाई हूँ, बेसिकली बहुत क्लियर कुछ इमेज मिल नहीं रही थी। आप गूगल पर सर्च करेंगे तो आपको एक पेज मिल जाएगा, जेनर ब्लॉसर मेथड करके सर्च करेंगे तो वहाँ पर आपको पूरा, अ, इमेज मिल जाएगी, तो वहाँ से आप उसको देख सकते हैं, ठीक है। तो ये हो गया आपका जेनर ब्लॉसर मेथड। एंड अभी हम आगे मूव करते हैं। यहाँ पर नेक्स्ट है आपका डीनीलियन मेथड। डीनीलियन मेथड में क्या होता है, this method was developed by Donald Thurber while teaching in a primary school and was first introduced in 1978। यहाँ पर एक साइंटिस्ट थे डोनाल्ड थर्बर, ये जब प्राइमरी स्कूल में टीच कर रहे थे, प्राइमरी स्कूल के स्टूडेंट्स को पढ़ा रहे थे, उस टाइम पर उन्होंने इस मेथड की सर्च करी थी। एंड ये मेथड जो था इंट्रोडक्शन में आया था, सबके सामने आया था 1978 में। 1978 में डीनीलियन मेथड का आपका इंट्रोडक्शन हुआ था, ठीक है। डीनीलियन मैनुस्क्रिप्ट फॉर्म होती है जिसमें बहुत सारी सिमिलैरिटीज़ होती हैं कर्सिव वर्जन से। मतलब कि जो आपका पामर मेथड था वहाँ पर बेसिकली आपका जो लिखा जा रहा था वो काफ़ी हद तक स्ट्रेट लिखा जा रहा था, वो कर्सिव जैसा थोड़ा सा कम था। देन हम जब जेनर ब्लॉसर मेथड में आए तो वहाँ से बहुत ही हल्का सा माइन्यूट सा स्लैंटिंग आई, बहुत ही माइन्यूट सा वहाँ पर कर्सिव राइटिंग आई। एग्जैक्टली कर्सिव तो नहीं कहेंगे, बिल्कुल बहुत ही माइन्यूट सी कर्सिव आई थी, ठीक है। बट जो डीनीलियन मेथड था यहाँ पर कर्सिव थोड़ा सा ज़्यादा आ गया था, ठीक है। तो सबसे पहले आपका इंट्रोडक्शन हुआ था पामर मेथड का, पामर मेथड के बाद में आया था आपका जेनर ब्लॉसर मेथड, और जेनर ब्लॉसर मेथड के बाद में आया था आपका डीनीलियन मेथड, ठीक है। तो इसी वजह से इसके बाद में हमारी कर्सिव राइटिंग और बेसिकली ये सारी चीज़ें आई हैं। तो जो डीनीलियन मेथड होता है यहाँ पर कर्सिव राइटिंग जैसी बहुत सारी सिमिलैरिटीज़ देखने को मिलती हैं। इसके अलावा it has continuous strokes with curved and slanted lines. जो यहाँ पर कर्व्ड लाइंस होती हैं या फिर जो स्लैंटेड लाइंस होती हैं उसमें कॉन्टिन्यूअस स्ट्रोक्स होते हैं। मतलब क्या है कहने का, जैसे कि आप यहाँ पर कुछ लिख रहे हैं तो इसमें कंटिन्यूटी रहती है, कुछ ब्रेकेज नहीं होता। जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हैं पूरा कॉन्टिन्यूअस वे में एक ही से लिंक है सब कुछ, ठीक है। तो यही चीज़ होती है जो कर्व्ड या फिर स्लैंटेड लाइंस होती हैं। स्लैंटेड मतलब का क्या मतलब, जो हल्का सा तिरछी लाइंस होती हैं।
तो वो आपकी स्लैंटेड लाइंस हो गई, और जो कर्व्ड लाइंस होती हैं तो उसमें कॉन्टिन्यूअस स्ट्रोक्स आपको देखने को मिलते हैं, ठीक है। Then delineation letters are learned with tails in manuscript printing, so the transition to cursive is simpler, pretty much as all you need to do is connect the tails. So basically जो डीनीलियन मेथड है वहाँ पर क्या होता है, जैसे जब आप कुछ कर्सिव राइटिंग में लिखते हैं तो वहाँ पर आपने देखा होगा कि सारे के सारे जो लेटर्स होते हैं वो एक दूसरे से इंटरलिंक रहते हैं, ठीक है। जैसे कि कोई भी आपने एक वर्ड लिखा तो उसके जितने भी लेटर्स होंगे वो एक दूसरे से इंटरलिंक होंगे। इंटरलिंक कहाँ से होंगे? जो आपका टेल होती है। टेल का क्या मतलब है? जैसे कि आप यहाँ पर एस लिख रहे हैं, एस में जो ये एंडिंग पोर्शन हुआ इसको हम कहेंगे टेल, ठीक है। इसी तरह से जब आप यहाँ पर अगर हम कहें कि आप वाई लिख रहे हैं तो वाई का एंडिंग पोर्शन हुआ ये, तो इसको हम कहेंगे टेल। इसी तरह से जब आप कोई भी लेटर लिखते हैं, जैसे कि यहाँ पर हमने लिखा, अ, मेथड लिखते हैं, ठीक है, तो मेथड में ये एम था तो इसकी ये हुई एंडिंग टेल। अब इसी को कॉन्टिन्यूएशन में इसी से हम बनाएंगे ई, तो ई का जो ये एंड पोर्शन था ये इसकी एंडिंग टेल हुई, और इसी से कॉन्टिन्यूएशन में बनाएंगे हम टी, then H, ओ और डी, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि सारे के सारे लेटर्स एक दूसरे से इंटरलिंक है बाय यूजिंग जो आपका प्रीवियस लेटर है उसकी जो टेल पोर्शन है उसके हेल्प से पूरा एक दूसरे को इंटरकनेक्ट किया गया है, ठीक है। तो ये चीज़ होती है आपकी डीनीलियन मेथड में। यहाँ पर बेसिकली जो कर्सिव वर्जन होता है थोड़ा सा ज़्यादा देखने को मिलता है। 1978 में इसका इंट्रोडक्शन हुआ था। डोनाल्ड थर्बर ने इसका मतलब इसके बारे में बताया था, इस मेथड को डेवलप किया था और जब प्राइमरी स्कूल में पढ़ा रहे थे उस टाइम पर आया था। और यहाँ पर कंटिन्यूअस स्ट्रोक्स होते हैं कर्व्ड एंड स्लैंटेड लाइंस में, ठीक है। तो ये सारे के सारे कुछ आपके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे बेसिकली इस मेथड में। सो I hope यहाँ तक आपको चीज़ें अच्छे से क्लियर हो गई होंगी। मैंने यहाँ पर आपको ड्रॉ करके लिख के समझाने की कोशिश करी है, I hope आपको समझ में आ रहा होगा। बट फिर भी अगर आपको यहाँ पर किसी भी तरह का कोई भी डाउट हो रहा है तो जस्ट आप गूगल करिएगा, गूगल पर आप सिर्फ इतना लिखिएगा ज़ेनर ब्लॉसर मेथड, ठीक है। तो वहाँ पर आप जब खोलेंगे तो सबसे ऊपर ही एक लिंक आएगा, वहाँ पर आप उसकी इमेजेस को देख सकते हैं। मैं वो इमेज को डायरेक्टली यहाँ पर यूज़ नहीं कर सकती थी, इस वजह से मैंने यहाँ पर नहीं इसको बताया हुआ है, बट आप उसको वहाँ से देख सकते हैं। उसके अलावा मैं अपने TELEGRAM CHANNEL पर उसकी जो फ़ोटो है वो इमेज को वहाँ पे शेयर कर दूँगी, तो वहाँ पर भी आप देख सकते हैं, ठीक है। तो ये हो गया आपका D'Nealian method, Zaner Bloser method and Palmer method. I hope आपको तीनों समझ में आ गए होंगे। बेसिकली यहाँ पर आपको ये समझना बहुत इंपॉर्टेंट है कि सबसे पहले आया था जो आपका पामर मेथड था, पामर मेथड सबसे पहले आया था।
इसके बाद में आया था आपका जेनर ब्लॉसर मेथड, और जेनर ब्लॉसर मेथड के बाद में आया था आपका डेनिलियन मेथड, ठीक है। तो ये सीक्वेंस बहुत इंपॉर्टेंट है और किस ईयर में कौन से मेथड का इंट्रोडक्शन हुआ था ये भी आप याद करिएगा। बेसिकली जनरल कुछ पॉइंट्स हैं आपके, सो ये आप याद रखेंगे तो आपके लिए बेनिफिट हो जाएगा, ठीक है। सो आई होप यहाँ तक आपको चीज़ें बहुत अच्छे से क्लियर हो गई होंगी एंड किसी भी तरह कोई भी डाउट रह जाता है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं, उसका रिप्लाई आपको डेफिनेटली मिल जाएगा। और हमारे Facebook page and Telegram channel को ज़रूर से ज्वाइन कर लीजिएगा, यहाँ पर आपको सारी की सारी लेटेस्ट अपडेट्स मिलती रहती हैं, जितनी पीडीएफ्स होती हैं वो भी यहाँ पर आपको अवेलेबल हो जाती हैं। एंड अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रहा है तो इसको लाइक ज़रूर से कर देंगे, अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर कर देंगे ताकि सभी के साथ ये वीडियो पहुँच जाए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, बेल आइकन प्रेस कर लेंगे for daily updates. And thank you so much for joining me here.